ध्यान क्या है? ध्यान कैसे करें? ध्यान करने के क्या-क्या फाइदे हो सकते हैं? हमारा मन किसी एक चीज पर कंसंट्रेट नहीं कर पा रहा हम किसी चीज के वारे में विसुलाइज नहीं कर पा रहे हैं कंसंट्रेशन कैसे अच्छा करें? आज की इस वीडियो में जो भी बाते में आपको बताऊंगा उन बातों को ध्यान से सुनिए क्योंकि इस वीडियो के बाद आपके सभी सवालों के जवाब आपको मिल जाएंगे वैसे सभी इस्टुडेंट का मन पढ़ाई में नहीं लगता चाहे वो पढ़ाई आध्यात्म की कर रहे हो चाहे वो पढ़ाई medical science की कर रहे हो या किसी unfilled की कर रहे हो यदि उनका मन पढ़ाई में नहीं लगता है तो मैं उन्हें student को बताना चाहूंगा कि meditation, technique के द्वारा उन्हें पढ़ाई में भी मदद मिल सकती है और आपका concentration भी बढ़ेगा और जो student ये decide ही नहीं कर पाते कि उन्हें भविश्य में करना क्या है ये वो decision नहीं ले पाते हैं उन्हें भी meditation technique से decision making में मदद मिलेगी और साथ ही साथ वो age group जहें जीवन में peace, self-realization, self-awareness और live in present moment चाहते हैं उन्हें भी meditation technique से मदद मिल सकती है यानि ध्यान के द्वारा और हर प्रकार की सांती प्राप्ट कर सकते हैं इस वीडियो का main focus उन्हें सभी age group के लिए है जो meditation technique के द्वारा अपने जीवन में कुछ नकुछ changes चाहते हैं चाहे वो आध्यात्म से related हो self realization से related हो visualization से related हो या किसी भी प्रकार की ध्यान संबंधी चीज से related हो लिकिन इन सभी result को वास्तों में पाने के लिए आपको भी हमारे साथ meditation करना होगा इन सभी चीजों को अपने अंदर महसूस करने के लिए आपको लगबग दो माह का समयल लग सकता है तो patience बनाए रखिएगा उसके बाद आपको result दिखाई देने लगेंगे वैसे अगर आप meditation करना चाहते हैं तो सुरुवात में कम से कम आपको 10 minute meditation अवश्य करना चाहिए किसी भी व्यक्ति को meditation अपनी age के बराबर प्रति दिन करना चाहिए फोर इग्जामपल अगर आपकी age 22 साल है तो आपको average 22 minute प्रति दिन meditation करना चाहिए वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दू कि आज हम ध्यान क्या है ध्यान कैसे करें और ध्यान के फायदे क्या है तो चलिए शबसे पहले जानते हैं कि ध्यान क्या है ध्यान मतलब एक तरह का meditation ध्यान का मतलब अपनी सोई हुई सक्तियों को जगाना और अपने दिमाग का 100% इस्तेमाल करना है साइंस के अनुसार हम अपने दिमाग का केवल दो प्रतिसत ही इस्तेमाल करते हैं साधारन सब्दों में अगर हम इसे जानने की कोशिश करें तो मान लिजए हमारे हाथ में सरसो के दो दाने हैं हमने उन दोनों को जमीन पर विखेर दिया और अब हम उन दोनों दानों को समेटना चाहते हैं इस क्रिया के लिए हमने अपने दिमाग को कई जगा बिखेर दिया है Meditation एक माध्यम है जिसके द्वारा हम अपने दिमाग को जो की बिखर चुका है उसे एकत्रित करके उस जगा पर लगाना जहां पर हम उसे लगाना चाहते हैं वो जगा कुछ भी हो सकती है कुछ लोगों के लिए वो जगा भगवान है कुछ लोगों के लिए वो एक बिजनस हो सकता है कुछ लोग अपना ध्यान पैसो पर लगाना चाहते हैं और कुछ लोगों के लिए वो पढ़ाई हो सकती है तो यह व्यक्ति के अनुसार बदलता रहता है तो अंतता हम यह कह सकते हैं कि वह कुछ भी हो सकता है जहां पर आप अपना ध्यान लगाना चाहते हैं यह हम यूँ ही सरल सब्दों में कह सकते हैं कि मेडिटेशन यानि ध्यान अपने भीतर या अंतहमन को साफ करने की एक प्रक्रिया है यह हम यूँ भी कह सकते हैं कि यह अपने आपको ताजा एवं सदैव युवा रखने का एक साधन है जीवन को पूरी तरह से जीने का एक प्रियाश है कभी कभी हमारे साथ ऐसा होता है कि हम ध्यान करते वक्त डरने लगते हैं यदि आप ध्यान से डरते हैं, तो इसका मतलब आप अपने जीवन से डरने लगे हैं, तुम अपने आपको जानने से डरते हो, अवेर होने से डरते हो, तुम उस सचाई को जानने से डरते हो, अगर इस प्रकार की भावनाएं आपके अंदर आती हैं, तो इसका मतलब आप meditation को सीरियसली नहीं ले रहे हैं आप उससे मजाग कर रहे हैं आप उसको वास्तों में जानना नहीं चाहते हैं सिरिप आप उसे करना चाहते हैं जबकि आप यहां भूल जाते हैं कि यदि किसी चीज को आप करना चाहते हैं और उसे फोर्सली करेंगे तो आप उस चीज पर फोकस बना ही नहीं सकते और जब आप फोकस बना ही नहीं पाएंगे तो आप कैसे ध्यान कर सकते हैं कैसे मेडिटेशन कर सकते हैं अगर तुम वास्तों में ध्यान के बारी में जानना चाते हो तो तुम्हें सबसे पहले ध्यान यानि मेडिटेशन पर विश्वास करना होगा तुम्हें अपने अंदर मौजूद उन सभी सक्तियों पर विश्वास करना होगा उस सुक्ष्म जगत पर विश्वास करना होगा उस सुक्ष्म आत्मा पर विश्वास करना होगा तब ही तुमसे ध्यान हो पाएगा अब सवाल आता है कि ध्यान करें तो कैसे करें अगर आप सुरुवाती तौर में ध्यान करना चाहते हैं तो आप अपना ध्यान दस मिनट से सुरू करें मेडिटेशन करने के लिए कुछ असान तरीके मैं आपको बताने वाला हूँ किसी सांध जगां पर आराम से पहट चाहिए कोई सौफ्ट म्यूजिक चला लीजिए और अपने सांसों को काउन कीजिए अपने हार्ट पीट को सुनने की कोशिस कीजिए शुरुवात में यह आप दस मिनट तक करें और धीरे धीरे इसे बड़ा कर आप प्रति दिन 20 मिनट करने की कोशिस करें अगर आप चाहते हैं तो आप जादा भी कर सकते हैं परन्तु 20 मिनट तो आपको लगभग करना ही है नमर च्छू आप अपने घर पर दिवाल पर या किसी ऐसे जगह कोई पॉइंट बना कर उसे ध्यान से देख सकते हैं यह भी ध्यान का एक हिस्सा माना जाता है और यह ध्यान करने का सबसे आसान तरीका है यह तरीका ज़्यादा तर उन लोगों के लिए रिकमेंट किया जाता है जिनें आँखों में प्राबलम होती है मैंने ऐसा देखा है कि जुन लोगों की आँखों में कोई दिकत होती है आँखों से पानी गिरता है डॉक्टर उनको सलाह देते हैं कि आप किसी एक पर्टिकुलर पॉइंट पर ध्यान केंद्रित कीजिए उसको फोकस करिए उसी पर अपना ध्यान केंद्रित करिए नमब थ्री, सुरुवाती दिनों में ध्यान करने के लिए आपकी दिमाग को सांथ होना जरूरी है अगर आपके मन में कोई क्रोध है, आप किसी से जिरिस फील कर रहे हैं तो ध्यान होना असंभव है तो सरवर्थम आपको अपने दिमाग से उस क्रोध को निकालना पड़ेगा किसी और के प्रती इर्शा है तो उसे भी आपको निकालना पड़ेगा तब ही आप ध्यान कर पाएंगे नमब फोर, हर काम जो भी आप करते हैं उसे पूरे कॉंसंट्रेशन के साथ करें आप यह देखते रहें कहीं आपका दिमाग कुछ और तो नहीं सोच रहा है अगर आपके दिमाग में कोई काम करते हुए भी दूसरे विचार आते हैं तो आप समच जाएए कि आपके दिमाग को और सांध करने की जरूरत है आपको अपने आप पर और ज़्यादा कंट्रोल करने की जरूरत है अगर आपके किसी विसेश अंग में कोई दर्द है तो आप यह महसूस करने की कोशिस करिये कि वह कम हो रहा है ऐसा करने से आपका सरीर धीरे धीरे ठीक होने लगेगा आपको या चमतकार जैसा लगेगा लेकिन मैं आपको बता दूँ कि मेडिटेशन यानि ध्यान के जरिये आप बड़ी से बड़ी बिमारी को भी मात दे सकते हैं नबर सिक्स बाइद वे आप कभी भी मेडिटेशन कर सकते हैं परंतु सुबह के समय यानि चार से छे बजे की बीज का समय मेडिटेशन के लिए उपयुक्त माना गया है अगर आप चाहते हैं तो आपके लिए सबसे आसान टिप्स या है कि आप बैठ कर वन से हंडेट तक काउंट करें और या सेम चीज आप दिन में दो से तीन बार कर सकते हैं ऐसा करने से आपके माइड में कॉंसेंट्रेशन की पावर बढ़ेगी और आपके अंदर आने वाले नेगटिव विचार दूर होने लगेंगे ऐसा करने से आपका माइड एक से सो तक की गिंती के बीच फसा रहेगा और उसी से आपके माइड में जो भी नेगटिव थोट्स आते हैं वो क्लियर होते जाएंगे क्योंकि अभी आप काउंटिंग करने में ब्यस्त हैं तो आपका दिमाग किसी और चीज को सोच नहीं पाएगा और थोड़ी दिर बाद जब आप मेडिटेशन करेंगे तो आपको एक से सो तक को तुबारा से काउंट नहीं करना पड़ेगा चलिए अब ध्यान के फाइदे जान लेते हैं नमब वन आप भगवान से कनेक्ट होते हैं नमब टू मेडिटेशन से हम अपने ही दिमाग अपने ही माइन को सांत और रिलैक्स कर सकते हैं नमब थ्री कहते हैं मनुष्र का दिमाग अने एक सक्तियों का भंडार है तो मेडिटेशन के द्वारा आप अपनी सोई हुई उन सक्तियों को भी जगा सकते हैं आप अपनी उस छुपी हुई पावर को महसूस कर सकते हैं जो एक आम इंसान कभी नहीं कर बाता नमब चार अगर आप यह चाहते हैं कि आप अपने जीवन को पूरता जीएं तो आपको ध्यान यानि मेडिटेशन अवश्य करना चाहिए नमब फाइब ध्यान यानि मेडिटेशन से आप तनावमुक्त जीवन जी सकते हैं नमब सिक्स आप अपने काम को कम समय में पूरा कर सकते हो जैसे मान लीजिए meditation से पहले आपको किसी काम को करने में 10 मिनट का समय लगता था और meditation करने के बाद आपका focus उस काम को करने में और ज़्यादा सक्षम हो जाता है तो जाहिर सी बात है कि आपको जो समय लगेगा वह पहले से कम लगेगा आप daily के वो चीजें जो आप करते थे लोगों के वो नाम जिने आप भूल जाया करते थे उन्हें याद करने में आपको बहुत ज़्यादा मदद मिलेगी आपका सरीर ज़्यादा healthy होगा आप ज़्यादा काम कर पाएंगे आप ज़्यादा समय किसी चीज को उत्सुकता से कर सकते हैं आप अच्छी निद्रा लेंगे आपको नीद बहुत अच्छी आएगी वो student जिनका पढ़ाई में मन नहीं लगता है meditation करने के बाद वो पढ़ाई में ज़्यादा मन लगा पाएंगे और उनको वो चीजे ज़्यादा समझ में आएंगी जो meditation से पहले उन्हें समझ में नहीं आती थी क्योंकि meditation के द्वारा उनकी एकागरता बढ़ती है और जब एकागरता बढ़ती है तो पढ़ाई में मन लगता है और उस चीज को एक बार में समझा जा सकता है जिस चीज को पहले जब फोकस नहीं था तब वो नहीं समझ पा रहा था उसे अब वो बहतर तरीके से समझ पा रहा है and that is the last आप meditation से किसी भी प्रकार की बिमारी से लड़ने की सक्ति प्राप कर सकते हैं आप किसी भी ऐसे विसंपरस्थि में अपने आपको लडने के लिए सक्षम कर सकते हैं तो मैं आशा करता हूँ आपको यह जानकारी पसंदाई होगी पसंद आये है तो लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें क्योंकि मैं चाहता हूँ कि इस वीडियो से ज्यादा से ज्यादा लोग लाब उठा पाएं तो वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा मिलता हूँ अगली वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ तब तक के लिए नमस्कार